नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे देश न्यूज संबल में की चंदोसी में परिवान विभाग एवं यातायात पुलिस ने प्रथम सड़क सुरच्छा सप्ता के तहत वान चेकिंग अभियान चलाया और लोगों को यातायात नियमों का पालन करने के लिए जागरूग किया प्रथम सड़क सुरच्छा सप्ता के तहत वान चेकिंग अभियान चलाया लोगों को जागरूग कर यातायात नियमों का पालन करने के लिए किया एाटियो संबल अमरीश कुमार ने बताया कि यह इस वर्ष का प्रतम सरक्त सुरच्चा सबता है क्योंकि कोरोना वायरेस की वज़ा से लागडाउन लगा हुआ था यह अभी तक आयोजित नहीं किया जाता का लेकिन अब देश भर में अनलॉक वन लागू है इसलिए इसको आ सर जो चग्या वियान चलाया जा रहा क्या कहेंगे इसके बारे यह मैं आपको बताना चाहूंगा कि अधी 11 तारीशों लाणी मुसमंत्री दीकी अद्धचिता में पहली इस वर्ष की सलक्त सुरक्षा समिती की राज सलक्त सुरक्त समिती की बैठक संपन्ती तो तीस वर्ष कोविड की आपदा की वज़ा से बहुत से काम जो थे पीछे हो गया थे इस आपदा में तो धीरे धीरे जब से अन्लॉक मतलब लॉक्डाउन खतम हुआ है और सलकों पर ट्रैफिक सुरू हुआ है एक बार पुना सलक पर सलक्त सम्द्धी चीजें ज्यादा एक्टिव हो र रहे हैं इसे मानने मुखमंती जी ने कहा है कि अब लोग पब्लिक फुलकर सलक पर आ रही है हाला कि अभी कोविड का खत्रा बना हुआ है तो ऐसे मैं सोचल डिस्टेंसिंग का फॉलू कर पालन करते हुए कम से कम गैधिरिंग में लोगों को मोटिवेट किया जाए कि जब एक बार अन्लॉक हो गया है लोग सलक पर निकलना है तो याता अदमियों का पालन करना करें जिससे कि वो स्वैम भी सुरक्षित रहें और लोगों को भी सुरक्षित रखें इसी कि दिश्टिकत इस वर्ष का पहला सलक सरक्षा सथा प्रारम हुआ है कल से 22 तारीक से लेकर 28 अधर सतकार की परंपरा हम हमेशा दिल से निभाता है आपके हर छोटी बड़ी खुश्यों में हम चार चांद लगाते हैं प्यार भरी भेट और उपहारों के रूप में तोहारों की रौनक बढ़ाते हैं आपके सभी अनमोल रिष्टों को हम प्यार से सजाते हैं स्वर्ण अलंकार की कला समेटे हम है शिवाज्वेलर्स घास बाजार माउ आपके सभी अनमोल रिष्टों के लिवाज्वेलर्स बाज़ाते हैं तो आपके सभी अनमोल रिवाज्वेलर्स बाज़ाते हैं